तो दोस्तों आज आपको हम बना के दिखाएंगे Jhatka Machine, High Voltage Jhatka Machine 3.7 volt से। अगर आपका कोई खेती है, कोई चाषबास है तो वहाँ पर इस प्रोजेक्ट को आप बना सकते हैं। और ये बिल्कुल से एकदम कम बजट में, ये अंडर बजट 500 रुपीज़ में आप इसको बना सकते हैं। तो इसमें ये पावर स्विच दिया हुआ, ये पल्स को आप जनरेट कर सकते हैं। और पीछे में देख रहे हैं इसका फोर के बी। चलिए इसको हम लोग टेस्ट करके आपको दिखाते हैं। देख रहे हैं इसका फ्लैशिंग जो है काफ़ी अच्छा फ्लैशिंग है। हेलो व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel SHYAM SMART TECHNICAL। दोस्तों आज हम आपका लिए एक यूनिक सा गैजेट लेके आया है जिसको बोलते हैं झटका मशीन। ये सबसे पहला जो झटका मशीन में जो यूज होने वाला है डिवाइस, यहाँ पर जो है 3.7 वोल्ट बैटरी लगेगा और इधर में 4 के बी डी सी वोल्टेज जो फ्लैशिंग वोल्टेज जो है, तो इस झटका मशीन आज आपको हम बना के दिखाएंगे। तो इसका बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ लगेगा, सबसे पहले आपको दो चार बात बोलते हैं। जो झटका मशीन अगर आपका कहीं खेती है व फसल जो आप लगाएं तो वहाँ पर जानवर वगैरह जो आके आपका फसल को नष्ट करते हैं तो उसको तो आप मार नहीं सकते हैं, तो मारने से भी आपको प्रॉब्लम होगा, तो उसको आप डरा सकते हो। तो डराने के लिए अगर आप बाज़ार में झटका मशीन खरीदने जाइएगा तो मिनिमम उसका परचेसिंग वैल्यू रेट अढ़ाई से तीन हज़ार रुपये से आपको बाज़ार में मिलेगा नहीं। तो मैंने आपको आज 500 रुपये का अंदर में ये झटका मशीन जो है बना के दिखाएंगे। और ये झटका मशीन बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ का आपको उपकरण पड़ेगा तो सारा वीडियो में आप देखते रहिए, तभी आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले मैंने लिए एक 3.7 वोल्ट टू 4 के वी झटका और इसमें मैंने यूज किया है एक Lithiumion Battery है, तो इसमें आपको दो piece lithium ion battery use करने से तब आपको क्या होगा, आपको ज़्यादा देरी तक बैकअप मिलेगा। तो फिलहाल मेरा पास एक बैटरी है, तो मैंने यहाँ पर एक 3.7 वोल्ट 1200 एम एच का बैटरी यूज की है। चाहे तो आप इससे ज़्यादा एम्पियर भी आप बैटरी यूज कर सकते हैं। तो फिलहाल मेरा पास जो बैटरी था वही बैटरी हम इसमें यूज कर रहे हैं। और इसका जो झटका का जो आपका जो आउटपुट जो है, तो मैंने दो बैटरी का जो TERMINAL मिलता है, ये TERMINAL मैंने इसमें लगा के दिखाएंगे आपको। और ये सारा प्रोसेस बनाने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगा एक Casing Box, छोटा सा Casing Box, जिसको आपको आसानी से इलेक्ट्रिक दुकान से आप परचेस कर सकते हैं। और इसका साइज है चार इंटू चार, चार चार Casing Box है। और इसमें मैंने एक स्विच यूज किया है जो ऑन ऑफ करने का जब ज़रूरत पड़ेगा तो इसमें एक 4 pin rocker switch, 2 pin rocker switch, जिसमें ये बॉक्स का अंदर में आपको हम लगा के दिखाएंगे। और इसका जो मूल जो मेन जो सर्किट जो है, तो इसमें आपको सर्किट को हम दिखा देते हैं। अभी फ़िलहाल आपको वीडियो का अंदर में हम सर्किट बना के नहीं दिखा पाएंगे, क्योंकि अभी वेस्ट बंगाल में काफ़ी ज़्यादा गर्मी लग रहा है, तो हम लोग घर में तो एसी नहीं है, बिना पंखा बंद करके हम लोग वीडियो शूट करने पड़ता है। आप समझ सकते हैं कितना तकलीफ से आप लोगों के लिए हम वीडियो देते हैं। तो अगर आप चैनल में नया हो तो ज़रूर से ज़रूर चैनल में बेल नोटिफिकेशन घंटी को बजा दीजिएगा, और तभी आपको नया वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिंक में आपसे मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने यूज किया है फाइव फाइव जो 555 IC, और यहाँ पर मैंने यूज किए दो Transistor, एक 557 और एक 547, मैंने एक NPN और एक PNP transistor use किए हैं। और यहाँ पर एक पोर्टेबल रिले जो इसमें आप ऑसिलेटिंग फ्लैशिंग देगा, और इस ऑसिलेटिंग फ्लैशिंग को कंट्रोल करने के लिए मैंने यूज किया है। यहाँ पर देख रहे हैं आपको ये 470 के एक एलिकॉन कंपनी का वीसी है। तो आपको सर्किट अगर बनाना है ऐसा छोटा पोर्टेबल वेरो बोर्ड में, तो इसमें आपको सर्किट आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मैंने आपको दे दूंगा, वहाँ से आप देख के सर्किट को एकदम आसानी से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर एक Condenser और मात्र 3 Resistance और 2 Transistor, और यहाँ पर एक एलईडी जो आपको फ्लैशिंग जो है कैसा हो रहा है इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा। चलिए वीडियो में बने रहिए, और वीडियो का अंत पार्ट में आपको हम दिखा रहे हैं, इसको हमका झटका टेस्ट और पूरा कंप्लीट करके आपको हम दिखाएंगे। और दोस्तों इसका जो Lithiumion Battery जो इसमें चार्ज करने के लिए, तो मैंने इसमें यूज किया है एक सी टाइप चार्जिंग MODULE. आप देख रहे हैं जो सी टाइप चार्जिंग MODULE जो छोटा सा MODULE है, क्योंकि आपको बार बार बैटरी खोलने का जरूरत पड़ेगा नहीं। तो इस टाइप का चार्जिंग MODULE से क्या होगा, आप आसानी से इसका बैटरी को आप चार्ज कर सकते हैं। और इसमें चार्ज करने के लिए देख रहे हैं इसमें दो एलईडी दिया हुआ है, एक फुल चार्ज इंडिकेट और एक चार्जिंग का इंडिकेट, दोनों इंडिकेट दिया हुआ। तो इस चार्जिंग MODULE को मैंने इसमें भी आपको लगा के दिखाएंगे ताकि आपको आसानी से इसका बैटरी को आप चार्ज कर सकते हैं।
दोस्तों वीडियो का नेक्स्ट तो कंपोनेंट को कहाँ कहाँ कैसे, तो मैंने एक ग्राफ एक डिजाइन का तौर पे तो यहाँ पर मैंने स्विच का कटिंग कर दिया। और यहाँ पर देख रहे हैं आप एक 5 एम एल ई डी जो आपका ब्लिंकिंग करेगा। और यहाँ पर जो वीसी जो है, वीसी का जो होल जो मैंने कर दिया और बैटरी का TERMINAL सब कुछ इसमें आस्ते आस्ते करके आपको लगा के दिखाएंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है तो आप वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो अभी हम दूसरा रेड जो बैटरी TERMINAL जो है इसमें आपको इसमें लगा के दिखाएंगे। तो इसको सबसे बड़ा बात है, देख रहे हैं यहाँ पर लगाने के लिए एक कनेक्टर दिया हुआ, जब तक ये कनेक्टर में इसका साथ मैचिंग नहीं होगा ये क्या होगा, फिटिंग नहीं होगा। तो यहाँ पर फिटिंग करने के लिए सबसे पहले इसमें आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर मैंने इसको लगा दिया। लगाने के बाद यहाँ पर एक वाशर देना पड़ेगा। और इसका जो गेज जो है ये 316 गेज है, तो इसको दो नाट से आपको बढ़िया से टाइट करना पड़ेगा। ये ढीला होने से क्या होगा, बाद में जब आप बाहर से इसको घुराना है तो क्या होगा, ये ऑटोमेटिकली घूमने लगेगा, फिर आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाएगा, फिर इसको खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने इसको टाइट कर दिया। और यहाँ पर देख रहे जो 47 के जो वीसी जो है ये आपको फ्रंट में यहाँ पर इस जगह में लगाने पड़ेगा। वीसी को लगाने के लिए यहाँ पर इसका एक पेंच दिया हुआ है, पेंच से इसको टाइट करना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो बनाने का समय में आपको एक बात बोलते हैं, हम लोग इतना मेहनत से वीडियो बनाते हैं तो हम लोग वीडियो में व्यू नहीं आता है। इस अपना शरीर दिखा देते हैं तो उस वीडियो में लाखों करोड़ों व्यू आ जाता है। पता नहीं समाज में क्या चल रहा है, अभी हम लोग समझ में नहीं आ रहा। हम लोग यूट्यूबर हैं, मेहनत से अच्छा वीडियो दिखाते हैं जो समाज में कुछ काम में आए। बट ऐसा बहुत सारा यूट्यूबर है जो बौद्धि लोग है, ऐसा ख़राब चीज़ दिखा देता है जिसमें लाखों करोड़ों का व्यू आ जाता है। तो हम लोग तो ऐसा जिस्म दिखाने वाला धंधा नहीं करते। तो हम लोग वीडियो जो है ऑनेस्ट वीडियो रहता है। हर वीडियो में हम लोग जिस टाइप का आप लोगों सब्जेक्ट लेके आते हैं तो हम लोग वीडियो का एक सब्जेक्ट का वैल्यू रहता है। हम लोग कोई ख़राब चीज़ आप लोगों को नहीं दिखाते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, नीचे में बेल नोटिफिकेशन घंटी को बजाने नहीं भूलिएगा। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छा से इसको कस दिया। और यहाँ पर देख रहे हैं ये वीसी जब खरीदने मिलेगा तो इसमें एक शेप मिलता है, तो इस शेप को यहाँ पर आपको लगा लेना पड़ेगा।
पहले सबको लगा दीजिए, उसका बाद उसका अकॉर्डिंगली वीसी को एडजस्टमेंट करने पड़ेगा किस दाग में इसको रखना है। तो यहाँ पर देख रहे हैं तो मैंने इसमें वीसी को लगा दिया और इसका एंड पार्ट में मैंने इसको ऐसा करके लगा दिया। देख रहे हैं, देखने में काफ़ी सुंदर अच्छा अट्रैक्टिव लग रहा है। और यहाँ पर जो रोकर स्विच जो है, तो रोकर स्विच का होल जो है मैंने इसको कटिंग का पहले से कर दिया, तो ये आसानी से यहाँ लग गया। और इधर में देख रहे हैं जो चार्जिंग जो MODULE है, जो बैटरी को चार्ज देगा, तो चार्जिंग MODULE को यहाँ पर ऐसा लगाने पड़ेगा। और इसको लगाने के लिए आपको दोस्तों ऐसा बोथ साइड सेलोटेप, जो इसका बोथ साइड एडिसिव रहता है, माने इधर खोलने से भी एडिसिव रहेगा, इधर में भी एडिसिव, तो इस टाइप का सेलोटेप आपको मार्केट में मिल जाएगा। अगर आप लाइन में नए हो तो आपको ये सब चीज़ में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। और यहाँ पर मैंने दिख-, दिखा दे रहा आपको जो चार्जिंग लगा के MODULE, तो ये मेरा एक सी टाइप मोबाइल का चार्जर है, तो इसमें आसानी से ये कनेक्ट हो चुका है। और ये जो डिवाइस जो है, तो इस डिवाइस को थोड़ा सा मैंने इसको अलग करके रखा है, क्योंकि इसमें तो झटका अलग से था, तो इसको सर्किट से दूर में आपको रखने के लिए तो इस तरफ आपको इसको फिटिंग करना पड़ेगा। और बैटरी को इस जगह में देने पड़ेगा आपको, थोड़ा सा बोर्ड से इसको गैपिंग रखना पड़ेगा झटका से, हाई वोल्टेज से। और ये वाला एलईडी को यहाँ लगाने पड़ेगा। तो सब कुछ आपको हम लगा के दिखा रहे हैं, वीडियो में आप बने रहिए। दूसरा तो दोस्तों वीडियो का लास्ट पार्ट में तो मैंने इसको काफ़ी अच्छा से सब सोल्डरिंग वगैरह हम कर लिया, तो मेरा सोल्डरिंग का काम पूरा ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हमको आप लोगों को अब टेस्ट करके दिखाने का बारी है। तो इसमें आप देख सकते हैं मैंने बैटरी इंस्टॉल कर दिया, यहाँ रिले को जो है बोथ साइड इसमें लगा दिया, हाई वोल्टेज जो है डिवाइस को मैंने इसमें लगा दिया, चार्जिंग MODULE सब कुछ लगा दिया। तो फ्रंट साइड में इसका लुक ऐसा आएगा। तो चलिए इसको हम स्टार्ट करके दिखाते हैं। तो पीछे में जो हाई वोल्टेज का जो TERMINAL जो है इसको हम खोल दे रहे हैं और यहाँ पर देख रहे हैं इसको हम ऑन कर रहे हैं। तो ऑन करने के साथ देख रहे हैं एक तो रिले से एक तो जब ऑन हो रहा है तो ऐसा एलईडी का ब्लिंकिंग कर रहा है और यहाँ पर एक पल्स का साथ ये हो रहा है। तो अभी हम सबसे स्लो पल्स में इसको रिले को दे रहे हैं और देने के बाद देख रहे हैं ये खट खट करके आवाज़ हो रहा है। तो अभी मेरा ये डिवाइस चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो चार्ज करने के लिए देख रहे हैं सबसे पहले हमने ऐसा सी टाइप जो चार्जर जो है मोबाइल का चार्जर एंड्रॉयड फ़ोन का, तो इसमें पावर दे दिया।
पावर देने के बाद दोस्तों इसको मैंने इसको चार्ज में लगा दिया। तो देख रहे हैं चार्ज में लगाने के साथ यहाँ पर बत्ती इंडिकेट कर रहा है और इसका वोल्टेज थोड़ा सा कहें कि मैंने इसको जब से ख़रीदा है तब से इस बैटरी को मैंने चार्ज में नहीं लगाया, तो इसीलिए थोड़ा सा इसका वोल्टेज जो है काफ़ी डाउन हो चुका है। इसको बैटरी को थोड़ा चार्ज देने पड़ेगा। तो अभी फ़िलहाल इसका जो हाई वोल्टेज जो है वो आपको हम टेस्ट करके थोड़ा सा दिखाते हैं। तो ये चीज़ जो है, जो नया जो है उन लोगों को हम बताएंगे, जो आप लोग थोड़ा सावधानी से करेंगे, कारण कि झटका का कारण मार से आपको कुछ भी प्रॉब्लम नुकसान पहुंच सकता है शरीर में। तो देख रहे हैं, तो आपको इसका जो झटका जो है दिखाने के लिए मैंने तो दिखाने आपको थोड़ा सा कैमरा में प्रॉब्लम हो रहा है। देख रहे हैं यहाँ पर झटका जो है रहा, देखिए तो अच्छा फ्लैशिंग का साथ इसका झटका यहाँ से निकल रहा है। अभी झटका को जो है आपको वायरिंग का माध्यम से आपको खेती वगैरह में लगाने पड़ेगा। और इसका वोल्टेज जो है थोड़ा कम है अभी, इसमें झटका जो है उस प्रकार का झटका हमको नहीं मिल रहा, क्योंकि बैटरी थोड़ा सा चार्ज जो है डाउन है। बैटरी का वोल्टेज बढ़ाने से, एम्पियर बढ़ाने से थोड़ा झटका आपको अच्छा से दिखाएंगे। फिर भी मैंने दोबारा कोशिश करके आपको दिखाने का कोशिश कर रहे हैं। देख रहे इसमें इसका जो झटका जो है देख रहे, देख रहे इसमें काफ़ी अच्छा से इसमें फ्लैशिंग कर रहे हैं। तो मैंने आपको बत्ती भी बंद करके दिखाने का कोशिश करेंगे। तो आप समझ सकते हैं इसका झटका का जो पावर जो है काफ़ी अच्छा से देखिए यहाँ पर फ्लैशिंग कर रहे हैं। देख रहे हैं आपको कैमरा में आपको हम दिखाने का थोड़ा कोशिश कर रहे हैं। तो फिलहाल अभी इसका जो है बैटरी चार्ज होने के बाद ही इसमें समझ में आएगा। और इसका फ्रंट लुकिंग जो है थोड़ा देखने में ऐसा लगा है। वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर मेरे को कमेंट कीजिएगा। और इसको बनाने का अगर कोई प्रॉब्लम हुआ तो ज़रूर मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया हुआ रहेगा, वहाँ पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों ये बनाने के समय मैंने इसका सप्लाई का जो वायर जो है मैंने गलत लगा दिया, मेरा आईसी जो है ख़राब हो चुका है। मेरा इसमें जब मैंने काम किया था तो इसमें आठ पिन का एक आईसी का बेस लगाया, ताकि आपका कोई भी सर्किट में अगर प्रॉब्लम बा आईसी नया में ख़राब निकाल सकता है तो उस तुरंत आप क्या कर सकते हैं, आईसी को बिना झलाई करने के बावजूद भी आप इसको चेंज कर सकते हैं। चलिए इसको हम कस देते हैं। तो कसने के लिए इसमें चार ठो स्क्रू दिया हुआ है, चार स्क्रू से इसको बढ़िया से मैंने इसको कस देंगे। कसने के बाद इसको मिनिमम सात से आठ घंटा चार्ज में देने पड़ेगा। चार्ज देने के बाद ही इसको फिर से हम यूज करेंगे।
देखिए ये चल रहा है, ब्लिंकिंग का साथ चल रहा है। यहाँ पर इसको आप वॉल्यूम से भी आप कम कर सकते हैं। ये बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है माने फ्लैशिंग, और ये जो है थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है। तो दोस्तों इस टाइप का वीडियो देखने के लिए ज़रूर से ज़रूर मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, नीचे में बेल नोटिफिकेशन घंटी को बजाने नहीं भूलिएगा। जय हिंद। आज के लिए इतना ही है, फिर आते हैं नेक्स्ट वीडियो में।